Hello students, class of achievers में आपका स्वागत है। और आज हम सोल्व करेंगे linear equation in one variable में से इस क्वेश्चन को देखिए। तो पहले मैं आपको क्वेश्चन की स्टेटमेंट समझा देता हूँ, जिससे आपको क्वेश्चन का आंसर समझने में आसानी होगी। ये बोलता है, Amina think of a number and subtract five upon two from it. तो आमीना एक नंबर के बारे में सोचती है, बोलता है, और उसमें से फाइव अपॉन टू जो है वो सब्ट्रैक्ट कर देती है। She multiplies the result by eight. उसके बाद जो आंसर आ रहा है उसका, उसको बोलता है आठ से मल्टीप्लाई करती है। The result now obtain is three time the same number she thought of. तो बोलता है वो जो नंबर आया है वो तीन गुना ज़्यादा है जो उसने नंबर पहले सोचा था, जो नंबर पहले सोचा था। तो व्हाट इज़ द नंबर, हमें नंबर नहीं पता तो हम उसको मान लेंगे लेट द नंबर होगा एक्स, ये हमने नंबर मान लिया। अब पहले कंडीशन के हिसाब से चलते हैं जो हमने, हमें क्वेश्चन में बताई गई है कि बोलता है एक नंबर है जो कि हमने एक्स मान लिया, अब उसमें से बोलता है x five upon two subtract करती है। तो देखिए अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, तो ये हमें कहा गया कि जो नंबर है उसमें से घटाया फाइव अपॉन टू, सब्ट्रैक्ट करा, रिजल्ट आया, तो रिजल्ट ये है, इसको मल्टीप्लाई कराया बोलता है एट से, तो, तो जो रिजल्ट आया वो तीन गुना है the same number she thought, जो उसने नंबर सोचा था, नंबर उसने सोचा था एक्स, उसका तीन गुना है, उससे तीन गुना ज़्यादा है ये, तो नंबर उसका क्या था एक्स। तो हम इस नंबर के बराबर अगर इसको करेंगे तो ये तीन गुना छोटा, तो इसमें हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब पहली चीज़ की भाई इसमें तीन से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, नहीं ये पहले से ही तीन गुना पहले से ही बड़ा है, अगर इसमें एक्स की वैल्यू रखेंगे तो पहले से ये बड़ा ही नंबर आएगा। जैसे मान लो इसको सोल्व करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आ रहा है और ये एक्स जो है ये नौ है, तो ये पहले से ही बड़ा है, तो इसलिए इसमें तीन से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, ये तो तीन गुना पहले से बड़ा है, इसको इसके बराबर करने के लिए इसमें तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अगर हमें लिखना होगा ये इसके बराबर, तो यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इस तरह की चीज़ है। अब तो आसान है, अब इसका एलसीएम ले लो तो एलसीएम आ जाएगा ये एट और वन और टू का एलसीएम टू आएगा, और फिर इससे इसको डिवाइड करा तो दो बार में गया, वन से टू को करा और ऊपर मल्टीप्लाई करा तो टू एक्स आ जाएगा, माइनस इससे इसको डिवाइड करा एक बार में आया और ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे five multiply by one is equal to three x, और बाकी ये मल्टीप्लाई होकर इसको सिंपल फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं two x minus five upon two Is equal to three x. अब दूसरी चीज़ जो बच्चे गलती करते हैं वो ये कि इसको इससे प्लस या माइनस करने लगते हैं, ये नहीं होगा, ये एक्स वाली टर्म है और ये कांस्टेंट है तो ये आपस में प्लस माइनस डिवाइड कुछ नहीं होते हैं, ये ऐसे ही रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा हम ये कर सकते हैं, ये एट जो बाहर का ये अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा दोनों से, इससे ऊपर हम कुछ नहीं कर सकते जो कि हम करने वाले हैं इसमें। तब ये ब्रैकेट खुलेगा तो ये एट दोनों से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आएगा सोलह x minus forty upon two is equal to three x. अब देखिए ये अपॉन पूरे में है तो इस साइड जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आएगा sixteen x minus forty is equal to six x. और अब एक्स वाले टर्म को एक साइड करेंगे और कांस्टेंट वाले को एक साइड, क्योंकि मैंने आपको अभी बताया कि वे कांस्टेंट वाले के साथ वेरिएबल जो है वो प्लस माइनस या डिवाइड नहीं होता, कुछ नहीं होगा वो। तो ये साइड जाएगा तो साइन चेंज हो जाएगा, तो ये आएगा sixteen x minus six x is equal to forty, सोलह में से छः गया तो बचेगा दस x is equal to forty, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी अपॉन टेन, तो जो कि आएगी फोर। तो ये वो नंबर है जो उसने स्टार्टिंग में सोचा था। तो इस तरह का पूरा आंसर और क्वेश्चन के साथ पूरी सारी चीज़ है। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अब आप और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी जुड़ सकते हो, जिससे आप मेरे से डायरेक्ट जो कोई सवाल है उसको पूछ सकते हो। तो उसका लिंक आपको वेबसाइट में मिल जाएगा। और दूसरी चीज़ है कि अगर आपका किसी और क्वेश्चन में कोई डाउट होगा तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बाय।